Smart Naukri में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि बिहार में आप सबको पता होगा कि एडमिशन हुआ था वो पूरा कैंसिल कर दिया गया था, पूरा प्रोसेस कैंसिल कर दिया गया था। आज एक Bcece ने नया अपडेट जारी किया है। इस अपडेट्स में Bcece ने न्यू रजिस्ट्रेशन शुरू कर दिया है, यानी पहले नया रजिस्ट्रेशन नहीं शुरू हुआ था, लेकिन फिर से फर्स्ट राउंड काउंसलिंग के लिए न्यू रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है। इसी के बारे में पूरा डिटेल्स आपको जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले बताऊंगा, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले बात करते हैं फ्रेंड्स, अगर आपने Bcece में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो Bcece ने फिर से नया रजिस्ट्रेशन और वो भी फर्स्ट राउंड के लिए शुरू से चालू कर दिया है। तो मैं सबसे पहले बता दूं कि जो स्टूडेंट फर्स्ट राउंड के लिए रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं उन स्टूडेंट को रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फर्स्ट राउंड के लिए किसी भी कारणवश स्टूडेंट ने अगर बिहार में रजिस्ट्रेशन नहीं किया था वो लोग न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और वैसे स्टूडेंट जिन्होंने अपना फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन तो किया था लेकिन अपना नीट का roll number, NEET application number या कोई भी गड़बड़ी कर दिया था जिसके कारणवश उनका एप्लीकेशन रद्द कर दिया गया था, वो स्टूडेंट भी इसमें अपना सही कर सकते हैं। यानी बात यह है कि आप या तो आप अपना कोई भी करेक्शन सही करना चाहते हैं या नया रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं या किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग चेंज करना चाहते हैं तो फिर से नया रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है, आप इसको आप फिलअप कर सकते हैं। तो डेट है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने का सत्ताईस जुलाई, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन क्लोज होगा उनतीस जुलाई को और आपका पेमेंट आपको उनतीस जुलाई तक करना है। ऑनलाइन एडिटिंग एडिटिंग का ऑप्शन दिया जाएगा तीस जुलाई को और आपका रिवाइज्ड मेरिट लिस्ट एक अगस्त को जारी किया जाएगा Bcece के वेबसाइट पे। रिवाइज्ड मेरिट लिस्ट मतलब आपका प्रॉपर जारी किया जाएगा कि आपका कितना रैंक है बिहार में। और फ्रेंड्स आपको बता दूं कि अब काउंसलिंग जो शुरू होगा वो काउंसलिंग शुरू होगा आपको प्रॉपर दो अगस्त से, यानी सीट मैट्रिक्स जारी किया जाएगा। फिर से तीसरा सीट मैट्रिक्स जारी किया जाएगा, थर्ड सीट मैट्रिक्स। फर्स्ट में जारी किया था, फिर सेकेंड जारी किया था, अब तीसरा जारी करेगा। अब पता नहीं तीसरा में कितना सीट मैट्रिक्स, कितने सीट पे काउंसलिंग कराएगा, अब ये मैं नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा। यहाँ देखिए सीट का अलॉटमेंट स्टार्ट करेगा दो अगस्त से, लास्ट डेट होगा online registration for seat allotment choice filling eighteen का होगा तीन अगस्त को। फाइनल सीट अलॉटमेंट डेट जारी किया जाएगा पाँच, यानी फाइनल सीट अलॉटमेंट जो लेटर होता है, लेट सॉरी रिजल्ट होता है, वो जारी किया जाएगा पाँच अगस्त को। और आपको स्लॉट बुकिंग स्टार्ट पाँच से छः तारीख को ही स्टार्ट हो जाएगा। आपको एडमिशन लेने के लिए वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट कराना होगा गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के लिए सात और आठ अगस्त को।
प्राइवेट के लिए नौ अगस्त को, वेटनरी के लिए और प्राइवेट डेंटल कॉलेज के लिए दस अगस्त को। तो फ्रेंड्स अपना प्रॉपर डॉक्यूमेंट लेकर जाकर अपना वेरिफिकेशन कराना है। वेरिफिकेशन कहाँ होगा ये फिर से जारी किया जाएगा। फर्स्ट वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट क्या कराया गया था शेखपुरा में आई जी एम एस कॉलेज के आसपास की वही में, ठीक है, वो मैंने बताया था आप लोगों को शेखपुरा में। लेकिन सेकंड हो सकता है इसी जगह पे काउंसलिंग हो या अपना जारी करके बता देंगे कि कहाँ पे जारी जाएगा। सबसे पहला काम है आपका रजिस्ट्रेशन प्रॉपर आप करें। फ्रेंड्स ये सब बताना था। तो बिहार में पता नहीं क्या चल रहा है, मुझे नहीं पता। बिहार में प्रॉपर मजाक ही चला एक तरह का। अगस्त आ गया, अब अगस्त आने के बाद भी एडमिशन फर्स्ट राउंड अभी काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन शुरू हुआ है, फिर एडमिशन होगा, तो ऐसा प्रोसेस तो दो महीने ढाई महीने लग जाएगा। ये बिहार में बिहार का गवर्नमेंट का प्रॉपर इसमें इन्वॉल्वमेंट बहुत कम है, जिसके कारण इसकी गड़बड़ी हो रही है। अब आगे देखते हैं आगे क्या क्या प्रोसेस चलता है, क्या क्या सही चलता है, क्या गड़बड़ चलता है। आप अपना प्रॉपर अपना जो काम है प्रॉपर आप लोग करें, रजिस्ट्रेशन करें, आप अपने से कोई भी गलती ना करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।